हेलो दोस्तों, फिर से एक नए video में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है और आप पर्सनल लोन के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आज इस video में एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जिसमें आप जो है इंस्टेंट आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा पैसा। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मुझे जो है पाँच मिनट के अंदर ही मेरा पैसा जो है मेरे अकाउंट में आ चुका है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाके smartcoin एक personal loan app है उसको इंस्टॉल करना होगा। देखिए यहाँ पे मैं सारा प्रोसेस आपको लाइव करके दिखाने वाला हूँ और सारा चीज़ यहाँ पे अकाउंट में पैसा कब आता है, कैसे आता है, सारा चीज़ यहाँ पे मैं लाइव करके दिखाने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले आप ऐप है उसको इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद उसको ओपन करेंगे। तो जैसा कि देख पा रहे हैं हमारा इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। अब इसको हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपको एक बात बता दें कि अगर आपको सच में पैसे की ज़रूरत है तभी आप पर्सनल लोन किसी भी एप्लीकेशन से ट्राई करें, क्योंकि देखिए यहाँ पे जो होता है ना, आपको इंटरेस्ट रेट बहुत हाई होता है, इसलिए आपको जो है तभी ट्राई करना जब आपको ज़्यादा पैसे की ज़रूरत है। तो देखिए यहाँ पे अगर आप लेना चाहते हैं तो साइन अप का ऑप्शन मिल जाएगा, उसको क्लिक करेंगे। उसके बाद लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन आएगा, इंग्लिश चूज़ कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपने पैन का पैन कार्ड पे जो आपका नाम है वो डालेंगे, आपका मोबाइल नंबर डालेंगे। उसके बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, वो क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ टर्म एंड कंडीशन आएगा, उसको एग्री एंड कंटिन्यू कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ पे जो भी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, एग्री एंड कंटिन्यू। यहाँ पर कुछ परमिशन मांगा जाएगा, आप अलाउ कर देंगे। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप बोला जा रहा है साइन अप विथ गूगल, तो गूगल अकाउंट जो आपके मोबाइल में होगा वो सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे इंतज़ार करेंगे तो आपका अकाउंट सक्सेसफुल क्रिएट हो जाएगा, जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालना होगा आपको, जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे आपको सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना होगा, जेंडर चूज़ करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपको करंट जो है एड्रेस चूज़ करना होगा। उसके बाद पिन कोड डालेंगे। उसके बाद टाइप ऑफ एड्रेस क्या है आपका, यानी टाइप ऑफ आपका अपना घर है खुद का, वो डालेंगे, कंटिन्यू करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऑप्शन चूज़ करने का आएगा एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स कि आप जॉब करते हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड। तो इस तरह से आप अपना अकाउंट आसानी से बना सकते हैं यहाँ। उसके बाद यहाँ पर एक फोर डिजिट का पिन बनाना होगा। पिन बनाने के बाद कंफर्म पिन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का लोडिंग लेगा, आपको इंतज़ार करना होगा कि आपको यहाँ पे डिटेल्स आपका चेक किया जा रहा है कि आपको लोन कितना दिया जा सकता है। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे इंतज़ार करने के लिए बोल रहा है, देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है कंग्रेचुलेशन का मैसेज आ चुका है कि मुझे लोन अप्रूव्ड होगा। यहाँ पे आप कितना होगा वो अभी आगे पता चल जाएगा। तो नीचे अप्लाई now का ऑप्शन है, अप्लाई now वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। देखिए दोस्तों, अभी भी मैं बता रहा हूँ, अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत है पैसे की तब आप ये लोन ले लेंगे तो एकदम आसानी से पाँच मिनट के अंदर आपको लोन मिल जाएगा। और अगर नहीं ज़रूरत है तो मत अप्लाई कीजिए, मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए इसका इंटरेस्ट रेट बहुत हाई होता है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे लोन लेके दिखाने वाले हैं कि मिलता है या नहीं मिलता। देखिए मुझे पैसे की ज़रूरत नहीं है, मगर फिर भी मैं ये दिखाना चाहता हूँ कि प्रोसेस क्या होता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अप्लाई now वाला ऑप्शन है, उसको क्लिक किया। अप्लाई now वाले ऑप्शन पर देख सकते हैं यहाँ पे मुझे पच्चीस हज़ार रुपये का जो है लोन अप्रूव्ड किया गया है। उसके बाद यहाँ पर आप चाहें तो घटा बढ़ा सकते हैं, आपका लोन जितना अमाउंट रहेगा उसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद ड्यूरेशन यहाँ पे फोर मंथ का दिया हुआ है, ठीक है। नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिल जा रहा है, उस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपका सारा डिटेल रहेगा कि आपको मंथली ईएमआई कितना पे करना है, सारा चीज़ डिटेल यहाँ पर देखिए। इंटरेस्ट रेट भी देखिए यहाँ पे थ्री परसेंट मंथली, मतलब एनुअल जोड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक रीज़न चूज़ करने का होता है कि आप किस वजह से लोन लेना चाहते हैं। तो देखिए पर्सनल यूज़ का हम यहाँ पर डाल देते हैं, पर्सनल यूज़ डाल दिया। उसके बाद नीचे जो है यहाँ पे अप्लाई नाउ का ऑप्शन मिल जाता है, अप्लाई नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अप्लाई वाले ऑप्शन पर जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, लोडिंग लेगा, आपको इंतज़ार करना होगा। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो है इस तरह का आएगा, पर्सनल डिटेल सबमिट हो चुका है, लोन एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर कुछ एडिशनल डिटेल डालना होगा, जैसे बैंक का डिटेल्स डालना होगा, उसी अकाउंट में आपका पैसा क्रेडिट होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बैंक डिटेल्स जो भी आप बैंक सेलेक्ट करना चाहें उसका बैंक का अकाउंट नंबर यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद री इंटर अकाउंट नंबर डालेंगे, उसके बाद आईएफएससी कोड डालेंगे ना तो आपका सारा डिटेल बैंक का आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर केवाईसी करने के लिए बोला जाएगा तो केवाईसी देखिए बहुत आसान तरीके से कर सकते हैं आप। यहाँ पे यहाँ पे अपना एक सेल्फी अपलोड करनी है, उसके बाद आधार कार्ड का और पैन कार्ड का फ़ोटो अपलोड करना है, केवाईसी आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम फटाफट से ये काम कर लेते हैं। आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए दो तरीका आ रहा है, या तो आप डिजिटली तौर पे आधार ओटीपी से कर सकते हैं या फिर अपलोड करके उसका फ़ोटो कर सकते हैं। तो आधार ओटीपी जो है आसान तरीका है, तो आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना होगा, उसके बाद एक सिक्योरिटी कोड है वो डालना होगा, उसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाएगा, उसको क्लिक करेंगे, आपके आधार रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसको इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एक सिक्योरिटी कोड जो है, शेयर कोड जो है यहाँ पे सबमिट कर, डालने के लिए बोल रहा है, तो आप कोई भी चार डिजिट का कोड यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है, अपने मन से, जैसे मैं यहाँ पे डाल लेता हूँ। तो चलिए उसके बाद डालने के बाद सबमिट पे क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। सबमिट पे क्लिक करेंगे, अगर ओटीपी आपने सही डाला है तो आपका आधार ऑथेंटिकेशन हो जाएगा। उसके बाद यह केवाईसी देखिए सक्सेसफुल हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो रहा है, आपको इंतज़ार करना है। तो जैसा कि देख सकते हैं मेरा जो यहाँ पे पैन, सेल्फी, आधार और बैंक डिटेल सारा चीज़ अप्रूव्ड हो चुका है। अब यहाँ पे बोल रहा है कंप्लीट योर प्रोफाइल, नीचे ऑप्शन आ रहा है, थोड़ा सा कुछ एडिशनल डिटेल्स डालना होता है। तो चलिए कंप्लीट लोन एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल जा रहा है, उस पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे फादर का नाम डालेंगे, मदर का नाम डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे पूछा जाएगा आप मैरिड है अनमैरिड है, वो डाल देंगे। उसके बाद नीचे कंटिन्यू कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा कि आपने मतलब जॉब में चुना है तो क्या आप डिजिग्नेशन आपका क्या है, ये सब डाल के उसके बाद फिर से कंटिन्यू कर देंगे। तो अब यहाँ पे जो भी आपने डिटेल्स डाला है वो अपलोड होगा, ठीक है। आपको यहाँ पे इंतज़ार करना है। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे सारा चीज़ मेरा अपलोड हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे लोन प्रोसेसिंग दिखा रहा है। उसके बाद आपको दो तीन मिनट या पाँच मिनट इंतज़ार करना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो है लोन अप्रूव्ड हो जाएगा और मैसेज भी आ जाएगा आपके मोबाइल पे। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे लोन अप्रूव्ड लिखा रहा है, अभी कुछ देर पहले कुछ और आ रहा था यहाँ पे, अब यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह का आ रहा है। अब यहाँ पे देखिए ऑटो पे वाला जो एक ऑप्शन है, ई मैंडेट करना होता है, ठीक है। तो ई मैंडेट में क्या होता है कि आपको अपना ई मैंडेट करना होगा अपने डेबिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग का यूज़ करके जो अकाउंट नंबर डाला उसी से आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर वेरिफिकेशन होगा, आप यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे इसको। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका ई मैंडेट हो जाएगा। ई मैंडेट एक्चुअली ऑटो पे होता है। यहाँ पे क्या होता है कि लोन अमाउंट जब ले लेते हैं आप तो ई एम आई का जब डेट आता है तो ऑटोमेटिक जो है वो कट जाएगा आपके अकाउंट से, जो अकाउंट यहाँ पर आप ई मैंडेट करेंगे, ठीक है। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। ई मैंडेट देखिए मेरा सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर बोला लोन एग्रीमेंट साइन करने के लिए, उसको ओपन करेंगे, साइन का ऑप्शन नीचे मिलेगा, उसको क्लिक करेंगे तो आपका साइन हो जाएगा।
और आपका जो है सब कुछ यहाँ पे क्लियर हो गया। देख सकते हैं यहाँ पे पाँच स्टेप्स है, पाँचों मेरा क्लियर हो गया, ठीक है। अब आपको थोड़ी देर इंतज़ार करना है। यहाँ पे आपको सारा डिटेल मिल जाएगा कि आपका ईएमआई कितना बनेगा, आपका इंटरेस्ट कितना है, आपको कितना ड्यूरेशन के लिए लोन मिला है, आपको प्रोसेसिंग फ़ीस वगैरह कितना है। अब आप यहाँ पे कुछ भी नहीं कर सकते हैं, आपको सिर्फ इंतज़ार करना है। कुछ ही समय में आपके अकाउंट में जो आपने अकाउंट यहाँ पे डाला है उस अकाउंट में पैसा आपके अकाउंट में चला जाएगा। तो मेरा जो है दस मिनट के अंदर ही आ गया था यहाँ पे। बहुत ही आसान तरीके से मैंने लोन यहाँ पे ले लिया है। अगर आप भी देख सकते हैं यहाँ पे लोन अप्रूव्ड हो गया। अब यहाँ पे जो है आप व्यू वाले ऑप्शन पे जाके देखेंगे तो आपको यू एम आई पे करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो इस तरह से आप आसानी से यहाँ पे लोन ले सकते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मैं अभी अपना बैंक प्रूफ दिखा देता हूँ आपको। देखिए देखिए मुझे मैसेज भी आ चुका है, एकदम पाँच मिनट के अंदर मुझे मैसेज मिल गया कि मेरा जो है पच्चीस हज़ार में बाईस हज़ार चार सौ छियासठ रुपया जो है मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया है।